नमस्कार बाईजूज एक्जाम प्रेप आईएस हिंदी प्लेट फार्म पर आपका स्वागत है दोस्तो आज हम लोग 17 दिसंबर 2022 के दबिग नूज में चर्चा करेंगे अगनी 5 मिसाइल के बारे में तो दोस्तो यह अगनी 5 मिसाइल क्या है इसकी क्या खासियत है यह भारत क के लिए क्यों एहम है इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इंडियन एक्सपेस में आया हुआ है और लगभग सभी समाचार पत्रों में तो वाट इज अगनी 5 दो लॉग रेंज नूक्लियर कैपेबल मिसाइल डेट इंडिया ह अगनी 5 दोस्तों आप लोगों ने देखा होगा कुछ दिन पहले ही अनुनाचल प्रदेश के तवांग में भारत और चीन के बीच जड़प हुई उसी के बीच भारत ने अपनी रक्षा पंक्ती को मजबूत करते हुए अगनी 5 मिसाइल का सफल परिक्षन कर दिया है तो अगनी 5 can strike target at range 5000 to 5500 km which puts major cities in China including the capital Beijing within its range यानी कह सकते हैं कि यह चीन के लिए बहुत ही खतरनाक सिद्ध हो सकती है मिसाइल चीन के बीचिंग सहर तक इस मिसाइल का रेंज हो सकता है तो यह चीन के लिए अब चिंता का बिसे हो जाएगा यानी भारत अपनी रक्षा पंक्ती को लगातार मजबूत कर रहा है दोस्तो अगनी 5 मिसाइल चीन सीमा पर जारी तनाव के भारत ने अपनी सफसे घातक मिसाइल अगनी 5 बैलेस्टिक मिसाइल का सफल परिक्षण कर दिया है दोस्तो इसका निर्मालक इसने किया है तो DRDO ने यानी Defense Research Development Organization द्वारा या डेवलब की गई है या भारत में विक्षिस सबसे उन्नत किस्म की मिसाइल है और इसकी मारक चमता जैसा कि मैंने बताया कि 5000 to 5500 किलो मीटर तक है और दोस्तो इस मिसाइल का पहली बार परिक्षण 2012 में किया गया था तो अगनी 5 मिसाइल में आप देख सकते हैं कि 1980 के दसक से ही अगनी 1 मिसाइल के साथ अगनी सिरीज सुरू की गई थी अगनी 1 अगर देखा जाए तो अगनी 1 is a single stage solid fuel मिसाइल थी इसकी जो रेंज थी 700 तो 900 किलो मीटर इसी तरह से अगनी 2 देख सकते हैं दा अगनी 2 is a MRBM with two solid fuel stages और दोस्तों यह 2000 से 3000 किलो मीटर इसकी मारक छमता इसी तरह से अगनी 3rd has two stages and it uses solid propellant in both stages और इसकी जो रेंज थी 3500 to 5000 किलो मीटर अगनी 4 देख सकते हैं कि अगनी 4 is a two stage missile powered by solid propellant तो यहाँ पर इसकी range देख सकते हैं 3 to 4000 किलो मीटर और दोस्तों अब हम बात करेंगे अगनी 5 missile की जो की सफल परिक्षण हो चुका है और अगनी 6 की भी बात की जा रही है तो दोस्तों इसकी खासियत यही है कि यहाँ पांच हज़ार से अधिक किलो मीटर की दूरी यहतने कर सकती है और इस missile की जद में पाकिस्तान से लेकर चीन और रूस तक आते हैं तो अगनी 5 की सबसे बड़ी खासियत यहाँ है कि यहाँ परुमाण हतियार ले जाने में सक्चम है यहाँ 15,000 किलो मीटर वजन तक के हतियार ले जा सकती है यहाँ एक कैनेस्टराइज यहाँ डिबबा बंद missile है इसे सडक और रेल दोनों से लांच किया जा सकता है इस missile को पंडुबी से भी लांच किया जा सकता है यहाँ पर आप देख सकते हैं sea-based, land-based चाइना में है, sea and land-based रसा में है, seeking MIRVS पाकिस्तान में और इंडिया में आप देख सकते हैं sea-based और land-based दोनों है तो यहाँ इसकी खासियत हैं यहाँ आप देख सकते हैं stages 1, 2 and 3 तो यहाँ देख सकते हैं कि test fire from अब्दुलकलाम आईलेंड उडिसा, दोस्तो यह वीलर दीप है, इसी का नाम APJ अब्दुलकलाम रखा गया है, तो दोस्तो अब इस missile पर एक्षण के बाद भारत चीन को आसानी से टकर दे सकेगा, दोस्तो ICBM यहनी intercontinental ballistic zone तो अगनी 5 is classified as an intercontinental ballistic missile जिसे ICBM कहते हैं, having a range of 5500 km or more, the US, Russia, चीन, France and Israel already possess such missile, यहनी इस से पहले रूस, अमेरिका, चीन, फ्रांस और इस्राइल जैसे देसी यह intercontinental ballistic missile का प्रियोग कर रहे हैं, तो यहाँ देख सकते हैं कि यह भारत अब अपनी रक्षा पंक्ती कितनी मजबूत कर लिया है, यहाँ पर independently targetable re-entry vehicles है, यहाँ रे-entry vehicles carrying nuclear warhead, जिसे MIRV missile भी कहेंगे, यह देख सकते हैं कि land-based MIRVs are particularly destabilizing because many warhead on fever missile are vulnerable to attack, incentivizing an adversary to strike first in time of crisis. दोस्तों, अगर बात करते हैं कि यह missile भारत के लिए क्यों एहम है, तो भारत और चीन के बीच जो तनाव जारी है, ऐसे में यह कहा जा सकता है कि यहाँ भारत के लिए missile काफी एहम माना जा रहा है. दोस्तों, बिसेसग्यों का यही मानना है कि missile का चीन को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है, और इसकी मौझूदगी के कारण वह भारत पर कोई भी हमला करने से पहले कई बार सोचेगा, चूकि अब भारत की जो रक्षा पंक्ती है पूरी तरह से मजबूत, और इस तरह से चीन के बीजिंग तक पर यह अपने missile का असर छोड़ सकता है, यानि बीजिंग भी अब भारत के target पे आ गया है, ऐसे में अब चीन भारत पर आक्मन करने के बारे में सौ बार सोचेगा, दोस्तों इस image को आप लोग जरू देखिएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सामरिक बल कमांड, यानि the strategic forces command, जिसे SFC कहते हैं, is a K-tri service formation that manages and administers all the strategic assets and falls under the purview of nuclear command authority of India, यानि सामरिक बल कमांड एक प्रमुगत्री सेवा गठन है, जो सभी सामरिक संपत्यों का प्रबंधन और प्रसासन करता है, और भारत परमाल कमांड प्राधिकरण के दाएरे में आता ह परमाल कमांड प्राधिकरण एक मात्र निकाय है, जो परमाल हत्यारों के उप्योग को अधिकरित कर सकता है, और भारत हमेशा no first use, यानि भारत पहले प्रियोग परमाल का नहीं करेगा, लेकिन अगर कोई देश ऐसा करने की कोशिस करता है, तो भारत पीछे नहीं हटेगा और एक कारेकारी परिशद भी सामिल है, तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि अगनी 5 मिसाइल कितनी महत्वपूर्ण है, अगनी 5 में रिंग लेजर गायरोस्कोप यानि RLG तकनीक का इस्तेमाल किया जाता है, भारत में ही बनी इस तकनीक की खासियत या है, कि यह निशाना बेहस सटीक लगाती है, अगनी 5 मिसाइल का वजन करीब 50 टन है, अगनी 5 की लंबाई 17 मीटर और चोड़ाई 2 मीटर है, तो इस तरह से देख सकते हैं कि भारत से पहले अमेरिका, रूस, फ्रांस, चीन और इसराइल जैसे देश इंटर कॉंटिनेंटल बैलेटिक मिसाइल की इसकी रेंज के अंतरगत आ सकता है, और दोस्तों इसका निर्मार जैसा कि आपको बताया है कि इसे रक्षा अनुसंदान एवं विकास संगठन ने किया था, तो यह बहुत ही महात्वपूर्ण है, अब दोस्तों आज के लिए आप लोगों के प्रस्न है कि DRDO, Defense Research Development Organization क्या है, इसकी अस्थापना कब हुई थी और इसका Head Quarter कहा है, तो इस तरह से आज कहां के ही समाप्त करते हैं, आशा करता हूँ कि आज काई वीडियो आप लोगों को अच्छा लगेगा, यदि अच्छा लगे तो प्लीज लाइक, सेयर, सब्सक्राइब और बेल आइकन दबाना ना भूले, धन्यवाद